So, Hello Everyone, तो आज के क्लास में हम लोग सब इंस्पेक्टर का क्वेस्टन का अनालिसिस करेंगे Each and every क्वेस्टन को देखेंगे कि कैसा क्वेस्टन आया था और आप लोग को बताऊं कि क्वेस्टन का लेबल थोरा सा अच्छा आया था जो कि सारे स्टुडेंट्स भी जानते हैं और थोरे से अजीब से क्वेस्टन भी थे तो आपको मैं बताऊं कि अगर आपका क्वेस्टन थोरा डिफरेंट टैप का था इसमें कम्पटिशन में ये होता है न कि ये क्वेस्टन सब के लिए एक ही जैसा होता है मतलब ये एक ये ऐसा नहीं है कि एक स्टुडेंट को टफ दे दिया एक स्टुडेंट को आसान दे दिया सब के लिए एक ही जैसा होता है तो कम्पटिशन ऐसा होता ही है आप जो पढ़ते हैं वो नहीं आता जो नहीं पढ़ते हैं वो आ जाता है इस टाप का होता है competition जो किसी का लख भी काम करता है किसी का लख नहीं भी काम करता है वैसे इस exam में वैसे students ज्यादा benefited हुए हैं जो पहले से अरुनाचल प्रदेश का public service commission का exam का त्यारी कर रहे थे क्य क्योंकि वो बहुत short में पढ़े हुँगे पूरा depth में GS नहीं पढ़े हुँगे जो कि उनको gk पढ़ाये जाता है और syllabus में gk होता है gk में बहुत ज़्यादा depth नहीं होता जिसके कारण वो थोड़ा सा lack कर सकते हैं but still सारे questions नहीं थे बहुत ज़्यादा भाड़ी ठीक है न मैं तो आपने बन जाने की पहला cruise ने की सीट इस में से वोल सा ऑप्साण इसमें सभी होगा तो देखेए यह शूयमा थे जीचल कॉण नहीं होता तरफ दीचल फ्यूल इसका अंसर होगा स्पीड शूल इसको याद रखेगा इसका आंसर speed of diesel fuel है तो इसका आंसर क्या होगा speed of diesel fuel होगा यह senior number senior number जोता है यह फिर senior rating यह आपका diesel fuel के speed के लिए ही indicator होता है ठीक है तो इसको आप याद रख सकते हैं यह काफी depth से question पूछा था ऐसे questions exam में थोड़ा सा tough हो जाते हैं वैसे science का इतना ज़्यादा depth का question आपको पूछ दिया था ठीक है न यह mechanical के student ही समझ सकते हैं अगला question है खोदिया dance खोदिया dance one of the famous folk dance is celebrated in which state अब आपको मैं बता हूँ कि यह खोदिया dance एक folk dance है वैसे folk dance जनराली exam में नहीं आते बट आपके exam में पूछ दिया गया ठीक है यह खोदिया dance जो है न यह आपका हरियाना में celebrate किया जाता है तो यह question बहुत depth में पूछ दिया गया वैसे जो आज तक exam में छोटे जो सव inspector के exams में इतना depth question नहीं पूछना चाहिए अगला है which among the following is the fourth group of Sikh religion अब देखिये जनराली exam में first group पूछा जाता है second group पूछा जाता है यहां पर fourth group पूछ दिया गया है तो यह काफी ज़्यादा अजीफ सा question पूछ दिया यह भी काफी depth से question पूछ दिया तो वैसे इनका जो इसका जो answer है वह गुरु अर्जुन देव जी थीख है न गुरु अर्जुन देव जी इस Prophet इसका anchor है Guru अर्जुन देव जी यह भी काफी depth से question पूछा जाता है generally पहला और दूसरा पूछा जाता है पर last पूछा जाता है तो यहां पर फूर्थ गुरु यह दे, गुरु अर्जुन देब जी, तो इस तीनों डांस में, इस दूनों question में, हो सकता है कि आपका question नव बना हो, बट ये question काफी अच्छा है, अगला question है, देखे, how many teeth does a rabbit have, रैचे देखे, एक lucid का किताब है न, उसमें ये सब question दिया हु सकते हैं, कि किस के लिए, कितना, किस animals में, कितने ज़्यादा, वो होते हैं, teeth होते हैं, तो teeth वाला question थोड़ा popular होता है, बट ऐसे questions तो generally देखने को नहीं मिलते हैं, बट कभी-कभी ऐसे questions आ जाते हैं, तो वैसे मैंने share भी कर दिया है, कि किस में कितने teeth होते हैं, तो आप चा होते हैं, जो adult अदमी है, उसमें number of teeth जो होते हैं, वो almost 32 होते हैं, याद रख सकते हैं, और जो बच्चा होता है, जो newborn baby होता है, उसका जो teeth होता है, वो 20 होता है, ठीक है, horse का अगर पूचे horse का, तो horse का जो होते है, वो आपका teeth आपका 44 होता है आप चाहे तो याद रख सकते हैं दुसरा एक्जाम में भी पूछ सकता है डॉक का जो होता है डॉक का टीच वो आपका 42 होता है और जो कौ या फिर सीप आपको पूछ दे इसमें जो टीच होते हैं वो थर्टीच होते हैं और Rabbit का जो होता है, Rabbit का 28 होता है, और Moss का 16 होता है, Moss का जनरली गजाम में पूछता है, तो आप याद रख सकते हैं, Horse का 44 होता है, ये भी याद रख सकते हैं, तो Horse का एक्जाम में जनरली कभी-कभी एक्जाम में पूछा जाता है, Rabbit का तो नहीं पूछना चाहिए, Moss पे वैसे बहुत सारे एक्सपेरिमेंट हुआ है, तो Moss को आप याद रख लिजे, हो सकते हैं आपके दूसरे एक्जाम में पूछ दे, तो थोड़ा सा unexpected question आए हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं आए हैं, ये चारो question देखिए, चारो question बहुत ज़्यादा depth से पूछ दिया, बच्चे कहां से पढ़ेंगे इस type के question, वैसे भी जो सब inspector का तयारी कर रहे थे, उनके लिए तो थोड़ा toughness यहाँ पे बढ़ी रहे हैं, तो यहाँ पे मैं भी कहूंगा कि question का level थोड़ा ज़्यादा tough था, लेकिन सब के लिए tough था, ना कि आपके सिर्फ आपके लिए tough था, ठीक है, अब five number question देखिए, a type of chemical pesticide used to kill the plant parasite nematotaurus, देखिए कितना ज़्यादा depth से question पूछ लिया है, बहुत ज़्यादा depth से question पूछ लिया है, the plant parasite nematodes, इसमें से कौन सा pesticide use किया जाता है, ठीक है, तो ऐसे questions तो बिल्गुल नहीं बनने वाले थे, यह वैसे होता है, nematisides, ठीक है ना, sides का मतब ही होता है, मारने वाला, ठीक है ना, तो nematisides है, तो parasites से इससे आप याद रख सकते हैं, ठीक है ना, थोड़े से question level बहुत जादा toughness level बढ़ा दिया, तो यहाँ पर पांचो का पांचो question थोड़ा सा अजीब सा था, तो ऐसा कह सकते हैं, अब six question थोड़ा सा जो एपी PSC के तियारी करते हैं, उनके लिए सही होता है, तो read the falling pier belonging to the state, ठीक है, इसमें से कौन सा सही है, यह पूछ रहा है, तो पहला, ला लाले सुरी कहां पर है, कास्मीर में है, तो यह बिल्कुल सही है, read the falling pier of the poets and the belonging states, यह पूछ रहा है कहां से है, तो लाले सुरी बिल्कुल सही है, कि कास्मीर से है, अक्का महादेवी, यह करनाटका से है, अक्का महादेवी, करनाटका से है, यह भी बिल्कुल सही है, ठीक है, और तो इसमें A और C ये दोनों बिल्कुल सही है तो आपका option क्या होगा D वाला option होगा जो नंदी तीमन्ना है ये महारास्टरा से ये गलती आपको इसमें दिया हुआ था ये महारास्टरा से नहीं है आपका A और C बिल्कुल सही है तो इसका answer D होना चाहिए अब देखिए एक बार मैं current affair में ये चीज़ डिसकस किया था PM1E ठीक है न ये एक central government का scheme था wireless internet connectivity एक public space में डालने का तो एक PM1E मैंने आपको current affair में बता रखा था तो इसका जो answer होना चाहिए central government scheme to elevate wireless internet connectivity in public space तो इसका जो answer होगा वो A होगा और इसका answer D होगा तो मैंने आपको इसका solution करवा दिया इसका answer B था तो एक question था जो generally 7 question में मुझे लग रहा है कि एक ही question ऐसे थे जो थोरे आसान थे otherwise सारे questions का depth बहुत ज़्यादा था इतना depth तो आपका EPPSE के exam में ही पूछा जाता है इतने question का मैंने analysis किया और इसमें मैंने आपको ये बताया कि साथ question में आपके लिए question सिर्फ और सिर्फ एक थे जो ये भी PM वानी वाला current affair से आप कह सकते हैं तो साथ में एक question आपका सही कह सकते हैं ठीक है अगला दिखे the apple electric car project is called apple का electric car project जो है ये मैंने आप लोग के current affair का daily current affair में जो daily current affair share करता हूँ उसमें डाला था ठीक है ना इसका जो नाम था वो titan नाम था ये आप लोग को बता रखा था मैंने titan बहुत अच्छे से पढ़ा रखा था ये एपल का electric car का जो project है उसका नाम है titan ये current affair में मैंने बता रखा था ये भी question आसान था आपके लिए ठीक है तो अभी तक दो question आप कर सकते थे 9 number question देखे what is gerrymandering gerrymandering क्या है ये भी देखे कितना आचा question है what is gerrymandering ऐसा question है intended to establish the unfair political advantage for the particular party ये भी इसका अंसर होगा redisturbacing electoral constitution constituencies constituencies ये क्या लिक होए constituencies to give the undue advantage इसका दोनों answer होगा both A और B इसका correct होगा तो इस type के question में अगर आप तुक्का भी लगाते तो both A and B है ना तो थोड़ा वह था आपका काम चल सकता था बट ये भी question थोड़ा जदा ही level का था ठीक है ना आपके question से बाहर था ये parliament वाले question generally आते हैं तो ये आपके बन जाने चाहिए parliament of the Norway is called Norway के parliament को क्या कहते हैं ठीक है ना इसको astarting gate ये कहते हैं इसका भी बल आप याद रख सकते हैं astarting gate astarting कहते हैं astarting भी इसको कह सकते हैं दोनों इसका नाम होते हैं तो याद रख सकते हैं तो Norway का जो आपका parliament है उसका नम है astarting gate ठीक है ना और आपको बता दू कि यहां पर diet है न diet ये तो आपका Norway का है आपको ये बता भी रखा होगा classes में diet जो है वो जापान का है ये questions अब आपका exam में थोड़ा सा ठीक ठाकता ये जो आपका fox tenget जो है ना ये Denmark का है कहां पर है Denmark का Denmark की राजदानी है Copenhagen Denmark ये क्या है आपका Denmark है ठीक है ना और ये जो Cortes होता है Cortes ये Spain का है Cortes generals होते हैं ये हमारा Spain का जो parliament है ना उसको कहते हैं इस टाप का question आपके आते हैं exam में इसको भी आप याद रख लिजए ये ज़्यादा important है इसका आप screenshot कीच लीज़े ठीक है ऐसे questions आते हैं दूसरे exam में भी ऐसे questions आपके आ सकते हैं इसलिए इसका आप screenshot लिज़े यहां से यहां तक ऐसे questions आपके exam में दुबारा आ सकता है ठीक है तो देखिए जितना भी question मैं discuss कर रहा हूँ ना थोरा सा important है इसको आप खीच ली जा screenshot यह आपके exam में आ सकते हैं ठीक है तो 10 number question था है 10 number साइद आप लोग को बन जाना चाहिए अगला है राइ बहादूर सर उपेंदर नात ब्रह्मचारी ठीक है तो यह जो है ना यह जो है सो काला जार से related है काला जार से related है इनका नाम जो है सो वह काला जार से related है यह भी question काफी depth से था पता नहीं क्यों पूछ दिया गया ठीक है है तो यह जो है ना सेंड फ्लाई जो सेंड फ्लाई होता है सेंड में जो फ्लाई होता है सेंड फ्लाई यह काला जोर होते हैं वह आपका सेंड फ्लाई आप याद रख सकते हैं यह मक्खी के कारण काटने के कारण होता है सेंड फ्लाई के कारण बाइट के कारण होता है ठी गैज ल्छ तक दरी ए बोन ने बाटल को और आलिशरों कोइस्ट करता है तो हुऊ तो यह को आंगोथ खुल को अंगर को दो करता है और शुकर Calm होते हैं้े को करistic is को भी हम कहीं ने कहीं किर सकते कि अच्छा कोशन है अगला the instrument used for mechanical recording or reproduction of sound is known as इसमें से reproduction of sound का या फिर mechanical recording करने के लिए इसमें कौन सा instrument यूज़ हो रहा है इसको हम कहते है phonograph इसको क्या कहते है phonograph कहते है ताप पर D वाला option है phonograph इसमें आप लगा सकते है D वाला question option ये question भी ऐसे question absurd है ऐसे questions APPSC में भी बहुत कम आते हैं बट इसवार question आया है तो हम कुछ कर नहीं सकते आपको तो सब के लिए एक ही जैसा competition होता है अब देखिए ये surveying में हम लोग पढ़ते हैं ये तो theodolite होता है न इसमें horizontal और vertical angle आपका horizontal horizontal या फिर vertical angle vertical यहां पर मैं ठीक से लिख दूँ vertical angle horizontal या फिर vertical angle measure करते हैं surveying को या student पर रहे होंगे तो यहां पर vertical vertical angle को measure करते हैं कभी उसमें angle को measure करते हैं तो इसके लिए ये हम use करते हैं थियोडोलोड ये तो टेको मीटर है न टेको मीटर वो आपका जो टेको मीटर है न वो soft का speed soft का speed को measure करने के लिए यूज करते हैं ठीक है एक है स्फेरो मीटर क्या है अगला स्फेरो मीटर आव वैसे एक चीज़ आपको बता दू कि टेको मीटर जो है न टेको मीटर ये टेको मेटर aeroplane के speed aeroplane होता है न उसके aeroplane का जो motor boats होता है तो उसको भी use करने के लिए ठीक है न speed of aeroplane speed of aeroplane को use करने के लिए इसको use किया था speed of aeroplane इसको भी आप याद रख सकते हैं और ये phonograph जो है न फोनो ग्राफ ये instrument यूज होता है mechanical recording के लिए ठीक है न या फिर रिप्रोडक्शन आप sound के लिए यूज होता है यह भी question काफी depth से पूछा था अच्छे question थे मैं कुछ कर नहीं सकता अगला question देखिए read the following pair carefully care s में से आपको carefully को पढ़ना है ठीक है तो पहला है पहला जो हिंदुस्तान shipyard limited यह आपको विषाखा पतनम में है और यह विषाखा पतनम जो है वो आंध्रा पर्डेश में है ठीक है नहीं तो बिल्कुल ए वॉला बिल्कुल सही है अगला pilgrimage got dog 위gore ngoa ng gedaan कहां बुमबई में है जनरली factor amplifier वाले question आते हैं कैसाál challengewood depth से पूछ रहा है अगला garden rich ship builders स्क्राइब वेस्ट बेंगाल में है यह बॉमबई में लिख दिया है स्क्राइब वेस्ट बेंगाल में है वेस्ट बेंगाल में है नौकी आपका वेस्ट वेंगल में है नौकी आपका ये बंभे में है इसलिए मेरे हिसाब से इसका अठोल when वह एक्जक्टिक्री सी ओनाचेए उनली सीज्न करेक्ट करेक्ट एसका जान सर इसका मतलब जोता है other things being equal इसका जो मतलब होता है other things being equal तो कितना depth से question है पता ही नहीं चल रहा other things being equal तो ऐसे questions इसके answer है तो इसका जिसने आप beam आरे हैं वो बिल्कुल सही है ठीक है 15 number question देखने क्या है तो ये question तो आपको आना चाहिए बिल्कुल आना चाहिए अगर ये question को छोड़ के आ रहे है तो फिर तो मुसकी लिए qualify करना तो ये तो question बनने चाहिए आपको तो ये बहुत depth से नहीं था बहुत आसान question है fact or figure बला question है ये परी हरपन प्रिय目前 ठीकरना पाठ पीर ठीकरना आप हरपा कल्चर वाला ये चीज़ें यह आपको याद रना चाहिए ठीकरना वैसे ये जो आपको काली बंगन ने काली बंगम इसका मतलब होता है, काली बंगम का मतलब होता है, Black Bengals क्या होता है इसका मतलब? Black Bengals Black Bengals इसका मतलब होता है कभी-कभी एकजामें ये भी पूछ लेता है इसलिए इसको आप याद रख सकते हैं, ठीक है? चलिए अब अगला question में बताता हूँ अगला question है, पुसान तो याद रखेगा ये जो पुसान है ये marriage से भी related है फोर journey से भी related है फोर meeting से भी related है तो इसका answer मेरे हिसाब से all of these होना चाहिए, क्या होना चाहिए? all of these होना चाहिए अब अगला question 17 देखिए How many gyms? Extraordinary people को कहते हैं चंद्रगुप्त 2 के court में कितने extraordinary people थे? मतब जिम्स थे, ठीक है, कितने gyms थे? चंद्रगुप्त 2 के court में ये भी question थोरा अच्छा है, history से related है तो इसको याद रखे, total जो थे वो उसको कहते हैं, नबरतना भी कहते हैं जेम को कहते हैं, नबरतना ठीक है न? तो टोटल जेम्स जो है न? वो 9 थे, कितने थे टोटल जेम्स? वो 9 थे, तो इसका अंसर कितना होगा? ये 9 होने वाला है, ठीक है न? तो कितने gyms थे? 9 थे, इसको याद रखेगा तो number of gyms मतलब extraordinary people, बहुत अच्छे लोग मतलब पड़े लिके लोग, ठीक है न? तो याद रखेगा, उसमें उसका अगर आप मुझे नाम पूछेंगे तो कुछ का मुझे नाम याद है, जैसे एक काली दास थे तो काली दास संद्रगुप्त के मौरी के ही में थे, काली दास कुछ काली दास की कहानी याद होगा, शुरू-सुरू में वो बहूत ज़ Zig अगर, बहुत ज़यादा लोग कहते हैं कि मुर्ख थे तैकि बाद में उन्होंने काली मता की अराधना करी और काली मता से काफी ज़यदा उनकी भक्ती होती थी, तो उनको मानते थे ये, तो ऐसा कहा जाता था कि काफी ये मुर्ख थे, जिस पेर पे वो बैटे हुए थे, उसी पेर को एक दिन काट रहे थे, और उसी पे गिर जाते, तो अच्छानक किसी ने उनको बचा लिया, ठीक है न, इसके तो काली दास का काफी अच्छे भक्त थे, तो एक दिन बहुत ज्यादा फ्लड था, तो काली जी के मंदिर में उसी फ्लड में आडाधना करने चले गए, उसमें दीब जलाने चले गए, तो उसमें खुस वक्रके, उन्होंने कहा कि एक रात में जितना आपको पढ़ना है, पढ़ लो, उस रात में जितना पढ़ोगे, सब कुछ आपको याद हो जाएगा, उन्होंने एक रात में ही पूरा का पूरा पढ़ाई लिखाई कर लिया, और बहुत बढ़े विद्वान बन गए, तो वही नवरतना आप काली दास इसको मान सकते हैं, ऐसा काली दास ऐसे स्टोरी करके याद रखेगा, तो आपको याद हो जाएगा, ठीक है ना, वैसे आपको, आप ऐसे करके याद रखेगे, मैंने स्टोरी सुना दिया है, जिससे कि आपको याद हो जाए, ठीक है, एक था, वारा, एक था वरहम हीरा एक नाम था वरहम हीरा चाहें तो याद रख सकते हैं एक बेताल भट्टा बेताल भट्टा याद रख सकते हैं बेताल भट्टा भी उनका नाम था बेताल भट्टा कभी-कभी जामें आ जाता है तो ऐसा भी हम याद रहते हैं एक धान वत्री उनका नाम है एक है अ अब मुकासमीर वाले हरी सिंग से आप हरी सिना को रिलेट कर लिए थोड़ा सा तो याद हो जाएगा ठीके ना वह भी हिस्ट्री की बात है तो कहीं ने कहीं है सब नाइन जेम्स थे जो मैंने जो इंपोर्टेंट जेम्स थे उसका नाम लिग दिया और सबका मैं बता दिया है यह सब कुष्ण फिस्ट्री से आए थे तो यह तो कुष्ण अकसर आते रहते हैं कि चंदर मुप्त के कोड में कि तने ज़्यादा एक्स्ट्रा औरिनरी पीपल थे यह कुष्ण आपका 9 आता है यह कुष्ण थोरा सा आसान था यह आपको बन जाना चाहिए तो चलिए हम आ इस ट्रेवलर हुंग सांग टेवल टु इंडिया डूरिंग रीजन उफ फूलेंग यह तो बहुत आसान कुशन है कोई भी क्वेशन कोई भी आदमी इस्टी पढ़ाएगा तो यह को पढ़ाएगा ही तो यह जो है न हर्स बंदन हर्स वर्धन के टाइम में आये थे तो इसको आपको याद रख लाने यह कुशन तो आप लोग को बनना ही चाहिए तो यहाँ पर आप हर्स वर्धन लगा सकते हैं ठीक है 18 नमर कुशन आसान था मतलब 15 16 17 18 यह हिस्ट्री से कुशन थे यह कुशन आसान थे तो यह आपको बन जाना चाहिए ठीक है याद रखेगा यह ज इसको आप यह जाना थे तो इसको आप याद रख सकते हैं 18 नमर कुशन मैंने डिसक्स कर दिया अब 19 नमर कुशन देखे क्या है 19 नमर कुशन है रीड दा फॉलाइंग इसमें से आपको रीड आपको करना है इसमें आपका कौन सा आंसर होगा वो बताना है ठीक है तो इसका जो ऐसे answer है वो आपका B number option है B number question है एक में डुक जाई इसका answer जो है वो क्या होगा वो मैं बता देता हूँ इसका question है कि read the following तो इसमें से कह रहे प्रतिहारा dynasty यह आपका Northern India से था प्रतिहारा dynasty यह बिल्कुल सही ठीक लगा हुआ है प्रतिहारा dynasty का है Northern India का है बिल्कुल सही है ठीक है न इसको आप याद रख सकते है तो पाला empire यह गलत है चलो क्या dynasty Western India था यह भी गलती है पाला empire South India था यह भी गलती है इसका D option हो जाएगा only option A is correct ठीक है न इसको आप याद रख सकते हैं अब अगला question देखिए अगला है दा एंसियंट राजा रानी temple is situated इन विच प्लेस यह जो राजा रानी temple है न यह भी आसान है बहुत सारे students अगर temple सब पे ध्यान देते हैं देखिए different different temple पे भी आपको ध्यान देना है यह राजा रानी temple जो है न यह उडिशा के भूबनेस्वर के सहर में है ठीक है ना उडिशा का यह capital city है भूबनेस्वर तो यहीं पे है राजा रानी temple राजा रानी temple कहाँ पे उडिशा के भूबनेस्वर सहर में है तो इसमें आप question अगर देखा जाए तो 19 भी थोड़ा आसानी था 20 भी आसानी है तो यह दोना आप बना सके तो बना सकते थे यह बहुत कठीन नहीं है लेकिन फिर भी exam के अनुसार तो यह कठीन है आपका SI का exam बहुत ज़्यादा tough नहीं होना चाहिए बट यहाँ पे toughness का label थोड़ा सा ज़्यादा दिया है यहाँ पे अगर maths का भी exam ले लेता तो ठीक था जो कि बहुत सारे student जो math में अच्छे हैं और जो GS बहुत अच्छा नहीं पढ़े हैं उनको थोड़ा सा परिसानी होता है तो मेरे हिसाब से तो question का label बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं हो पाता अगर जब तक maths भी उसको डालना चाहिए मेरे हिसाब से अगर maths देता है न तब तो ठीक होता है मामला तो चलिए आगे देखते हैं क्या है अगला question देखिए अगला question है फ्राइन कोईसिस बर्नियर ठीक है ना फ्राइन कोईसिस त्यारी कर रहे हैं वो साइध बना भी पाए होंगे ठीक है ना तो 21 नवर जो है न यह जो है न वो आपका इसामी यह सामी जो है न सामी इसी के टाइम में आये थे ठीक है न एक मिड़ जाहिए sorry question है यह कौन से डाइनस्टी में आये थे इनका यह पूत्रा है ठीक है न तो यह फ्रांसिस बर्नियर जो है वो मुगल डाइनस्टी में आये ठीक है न यह औरन जेव के टाइम में आये थे 17th century में तो इसको आप याद रख सकते हैं मुगल डाइनस्टी यह भी कापी इनका पूरा जो नाम है वो है ख्वाबजा अबू मलिक सामी ठीक है न तो यह काफी ज़्यदा अच्छा question पूछा हुए है अद देखे 23 नमर question है 23 नमर question तो बहुत आसान है थर्ड बिटल अपानिपत वाज 14 वीच यह यह बिल्कुल सही है 1761 1781 में आपका किया जाता है यह question तो आपका बिल्कुल सही है यह आपको लग भी जाना चाहिए ठीक है न एहमद साह अबदाली ने मराठाज को डिफीट किया था थर्ड बिटल अपानिपत में ठीक है न इसको आप याद रख सकते हैं यह थोरा सा असान question था अगला question है फूईज अली वर्दी खान अली व दौलत ताबाद पर्सियंट टेबलर ऑफ इंडिया आर्मी ची फ जाहंगिर बिल्कुल नहीं इसका नौन अप दीज आंसर होता ठीक है देखे एक तो लोग तुक्का भी मारेगा तो कैसे मार रहा है कितना अजीब सा question दिया है बिल्कुल नहीं बनेगा मुझे नहीं लगत चन्नी में है तो आपका यहां से एक question बनता है यह भी question का पता नहीं आप लोग बनाए की नहीं बनाए बट question का लेवल अच्छा है वैसे सेंट जॉर्ड फोर्ट याद रखेगा फेमस में है यह काफी फेमस में है चन्नी में है ठीक है पहले यह जो है ना मद्रास में था आप चन्नी में है ठीक है अगला देखिए who is lead formation of बर्दोलोई सत्यागरा 1988 यह बर्दोलोई आप देखिए लोक देखिए बर्दोलोई है ना बर्दोलोई यह तो ऐसे भी question लगाते है आपका बन जाता ठीक है ना अगर कोई जाते हैं सरडार बंलब्ल भाय पटल का नाम है ठीक है ना बर्दोलोई सत्यागरा में कों थे से इसमें सरडार बंलब्ल भाय पटल ठीक है ना कहा है लाल leider सास्त्री यहां पेर सादार बंलब्ल भाय पटल यही आप आ सकते हैं भाई बर्दोलाई सत्यागरा 98 दूरिंग प्रिटिस रूल फूलीड तो महात्मा ये बल्ला भाई पटेल इसको लीड कर रहे तो यह तो आप आसान कोईशन था यह मेरे हिसाब से आप लोग से बन जाना चाहिए ठीक है आप लोग का बहुत आसान कोईशन है अगला देखिए तो 1921 में हुआ था याद रखे ये आपका मात्मा गंधी का जो पीडियर था न उसी में हुआ था 1921 में ठीक है न तो इसी टाइम में हुआ था मोपला रिवेलियन बहुत डेफ्ट से क्वेशन पूछा है देखिए मोपला रिवेडियन तुक प्लेस इन फिच अव दा फॉ सब्सक्राइब फॉलग वैस राई यह तो बिल्कुल आसान है लॉड्ट करजन इसका अंसर होगा कौन सा कर्शन है इसमें लॉड्ट कर्जन कहीं दीखी नहीं रहे हैं ये उस वक्त वैसराई कोन पहिते लॉड करजन थे यहां पर कलो करजन आप संबें मुझे नहीं दीक है इसलिए असका अंसर मेरे इसाफ से डी होना चाहिए नन अब दी जोना चाहिए अगला question 29 देखे 29 number question क्या रहा है गे पोचांपली मंडल इन नाल गुंडा district is famous for ठीक है न यह यहां पर भूदान movement के लिए famous है यह कौन सा के लिए भूदान movement के लिए तो आप याद रख सकते हैं इसका c number 19 का अंसर c number हो जाएगा अब 30 का question which of the following articles of the Indian constitution in power the parliament to amend the constitution parliament का amendment 368 में लिखा हुआ है तो यह भी थोड़ा सा politics से question था आसान था amendment 360 article 368 में parliament का amendment लिखा हुआ है तो यह आपका question आसान था अगला देखे 31 number question read the following cases इंदरा सो नी case मिनर्वा मिल्स case case वंदा भारती case to the following code answer from the following basis of the chronological happening यह chronology को कह रहा है chronology के according इसको कीजिए तो सब से पता हूँ कि 1973 में आपका case वंदा भारती हुआ था 1980 में मिनर्वा मिल्स हुआ था 1992 में इंदरा सो इंदरा सो नी case हुआ था ठीक है इसका option देखा दाए तो c भी होना चाहिए पहले c पहले तो आपका कौन सा हुआ था case वंदा होना चाहिए तो पहले आपका c होना चाहिए चुकि यह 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 जो है आपको मैं लिख दूँ इसका year बता दूँ यह जो इसका year है वो 1973 था किदर था 97 33 था मिनर्वा मिल्स जो है न वो 1980 में हुआ था और इंदरा सौनी केस जो है यह आपका 1992 में हुआ था ठीक है तो आपको chronology करना है मतलब कम से ज़्यादा जाना है तो c इसके बाद फिर b a cba cba option किदर है cba option लीजे तो आपका यह बला option हो जाएगा इस टापका इसका answer बहुत depth का question था यह काफी है मुस्किल है बनाना ठीक है न अगला question the constitutional provision regarding the disqualification of the members on the ground or defection are in which schedule of the Indian questions यह बहुत आसान question था defection law जो है न यह आपका 10th schedule में है कौन सा schedule में है anti-defection law जोता है वो 10th schedule में है ठीक है तो आप इसमें 10th हाई नहीं तो d आपका option निख सकता है तो इसका answer कितना होगा defection जो होता है न यह defection जो है वो 10th schedule में है इसमें से इसका answer बिल्कुल नहीं होगा याद रखेगा यह 50 second amendment act 9085 50 second amendment act amendment act 90 amendment act 1985 यह न उसी के according उसी में यह चीज संसोधन किया गया था इसको आप याद रख सकता है 10th schedule में इसको डाला गया है तो इसको आप याद रख सकते हैं यह question फिर से आ सकता है 10th schedule में जो है न disqualification of members of on the ground of defection इसको याद रखेगा ठीक है अगला देखे who among the foreign category person except Pakistan and Bangladesh are eligible to apply all the overseas citizenship of the India ठीक है न असकी तो इसमें से कौन सा है तो इसका जो answer होगा वो all of these होगा वैसे भी देखिए all of these type का लगे न कहीं भी आईसा लगे कि आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है all of these है तो लगा दीजे थोरा सा life में रिस्क लेना परेगा तो आप देखिए वैसे बिल्कुल सही है सारा का सारा a citizen of another country a citizen of another country who was a citizen of India at the time or anytime after the commencement of the constitution ये पहला बिल्कुल सही है a citizen of another country who belong to the territory that became the part of India after the 15th day of 1947 ये भी बिल्कुल सही है a citizen of another country who was eligible to become the citizen of India at the time of the commencement of the constitution ये चारो आपका सही है इसमें all of these में अगर आप लगा रहे है तो बिल्कुल आपका अंसर सही है चलिए तब मैं आगे का question देखता हूँ 33 आपका हो गया अब मैं 34 नमर question देखता हूँ ये questions of quality के थे all of these आपको खट से लगा देना था इसमें तो बिल्कुल सही होगा ठीक है न अगला देखिए हर्यानवाज काफ्ट प्रम पंजाब हर्याना पंजाब से काफ्ट किया गया था इंडियन constitution declare the modality for a free compulsory education to all the children in which of the following age group 6 to 14 age group में है इसको याद रखेगा यह पॉलिटी का question है अच्छा question है 6 to 14 age group के लिए यह education for all compulsory कर दिया था ठीक है न इसको कहते हैं कोरा वरंटो अगला है मेंडमस ठीक है न इसका मतलब है we command मेंडमस का मतलब होता है we command एक होता है have a scoffers ठीक है न to have the body of मतलब आदमी को वहाँ पर प्रजेंट होना है तो इस तीनों का मतलब होता है यह तीनों reads है बट यहाँ पर तीन लिखा है all of these यहाँ पर लगा देना था कहीं भी all of these होता है तो answer generally वही होता है इसका तो Google करने से भी आपको answer नहीं मिलते रहेंगे आप Google भी करेंगे तो बहुत सारा question का answer नहीं मिलेगा इस टापका question पूस दिया है अगला which constitution amendment conferred Delhi with a special status re-reginated it as NCT of Delhi 69th amendment है इसमें याद रखेगा 69th amendment NCT Delhi से 69th amendment में हुआ इसको आप याद रख सकते हैं अगला question है और which of the following is the which of the following is the brightest star यह तो कितनी बार आपको मैं बता चुका हूँ ठीक है न जिसको हम डॉग स्टार भी कहते हैं या फिर serious भी कहते हैं तो इसका answer dog star भी कहते हैं serious यह भी कहते हैं the brightest star होता है तो इसका answer होना चाहिए serious तो यह answer इसका यह होगा यह आपको पड़ा दिया गया था ठीक है name the person who is not connected with astronomy astronomy से देखें Hubble telescope तो आप यादी रख सकते हैं Kepler भी मून पर काम किया था यह भी याद रख सकते हैं तो यह आपका Claudius Plotemi यह भी आपका बिल्कुल सही है तो इसका मतलब which is not connected, सारे के सारे connected है, none of these इसका answer होगा Kepler's law मून पर यह आपका orbits के regarding आपका Kepler's law given है, time और radius में relation given है, यह Kepler's law तो आपको मैं Hubble का टेलियस कोप है तो उससे भी याद रख सकते हैं, इसका none of these तो आपका answer लग जाने चाहिए ठीक है ना तो इसका answer study of mass of the stars, study of the mass of the stars, stars की कितना mass होता है, उसी का study को हम कहते हैं क्या, चंदर से का limit, उसी से हम represent करते हैं, ठीक है अगला, अगला question देखे, what is meant by international date line, क्या है, what is meant by international date line, अगला question है, international date line का मतलब क्या है, ठीक है, इसका मतलब होता है, कि it passes through the mid-pacific ocean, यह एक mid-pacific ocean से pass करता है, याद रखेगा, international date line, क्या से mid-pacific ocean से, the international date line has been established, most of it following 118th meridian, ठीक है ना, whereby command agreement, whereas cross it, एक मिन दुक जाहिए, इसको आप simply लिख सकता है, कि यह mid-pacific ocean से, क्या करता है, it passes through mid-pacific ocean, ऐसे याद रख सकते हैं, यह question भी थोड़ा अजीब सा था, आप चाहें तो इसको भी लगा सकते है, 43 number question देखे, last a last desert, last a last desert, यह आपका इरान में है, तो इसको आप याद रख सकते हैं, यह थोड़ा सा current affair के news में था, इसलिए question थोड़ा सा यहाँ पर आ गया है, what is heat budget, heat budget क्या है, ठीक है, the balance of incoming and outgoing heat on earth, यह इसी को आप कहते है, heat budget, ठीक है, तो आप इसको question को आप कह सकते है, the heat, heat budget, the balance of incoming and outgoing of the heat on the earth, यह इसी को आप कहते है, heat budget, आप ऐसे करके 44 cancer, C लगा सकते है, अगला देखे, which of the falling is the highest point of the Nicobar island, यह तो आपको कितना बार बता दिया चु है, मौट थूलीर है, इसका highest point, मौट थूलीर, ठीक है, मौट थूलीर, इसका answer develop part हो जाएगा, यह question है, यह भी थोड़ा question, यह तो आसान था, बट थोड़ा सा question, toughness तो है, हरे question थोड़ा कहीं न कहीं, tough आ जा रहा है, ठीक है, अगला question है, 46, one of the important function of anthrix corporation limited, anthrix corporation limited का important function का है, ठ इसका important person है, कि providing the technical consultancy services to the France, foreign technology to the industries, तो इसका answer जोगा, यह आप लिख सकते हैं, इसका answer यह number है, ठीक है, technical consultancy यह provide करती है, ठीक है, अब 47 number, जामनगर refinery, अब देखेंगे, यह recently news में था, इसलिए जामनगर का refinery, जो है recently news में था, एक private sector refinery है, इसके बार में, यह private sector refinery है, इसक इसके बार में, आया भी था, यह था, यह आपका, crude wild, crude wild refinery है, ठीक है, na, Reliance industry ने इसको own किया है, Reliance industry का है, यह जामनगर है, Reliance industry, याद रखे का Reliance industry, इसके द्वारा own है, तो यह थोड़ा news में था, इसलिए यहां से question आ गया है, ठीक है, अकला, the alumina factory is located at, which are the following place in India, तो यह ज alumina जो है, यह उडिशा में, उडिशा में, दमन जोडी में है, दमन जोडी में, यह आपका, उडिशा में है, याद रखेगा, यहां पर आपका, alumina refinery है, ठीक है, याद रखेगा, यह उडिशा में है, अब 48 नमर हो गया, 49 नमर, what is the correct about Niti Aayog, Niti Aayog's equation आपको आता है, Niti Aayog का, मैंने planning commission भी काफी अच्छे से पढ़ाये था, it has no power to allocate funds, ठीक है न, इसके पास कोई power नहीं है, fund को allocate करने का, तो यही इसका answer हो जाएगा, तो 49 का आपका answer क्या होगा, यह वाला 49 का answer हो जाएगा, अब 50 नमर question देखें क्या है, 50 नमर question है, how many mission are outlined under the national action plan chemical chain NAPCC, यह 8 था, यह current affair का पार था, लेकिन यह पूराना current affair था, यह भी question मुझे नहीं लगता कि किसी से बना होगा जल्दी, अगला sweet revolution, यह आसांता sweet revolution, honey protection के लिए होता है, यह sweet revolution जो है न, वो किस के लिए होता है, honey production के लिए होता है, यह question थोरा आसांता, इसका answer किता हो जाएगा, बी नमर इसका answer हो जाएगा, अगला question देखें, 52, the correct national health policy in India, national health policy 2017 है, इसको आप डी लिख सकते है, 2017 है, ठीक है न, 53 नमर question देखें क्या है, what is protect, हांस, हांस threat lab scheme, यह क्या है, तो यह एक LPG consumers के लिए scheme है, तो scheme for LPG consumers, इसका नमर क्या होगा, सी नमर इसका answer हो जाएगा, ठीक है न, अगला question देखें, 54 नमर question क्या है, what is the correct about, jam, jam, narega, ठीक है न, jam, narega, jam, narega, jam, narega का मत्तब इसमें से कौन सा correct है, इसके द्वारा जो यह है, correct है, इसमें सब कुछ सही है, ठीक है, it is, it is a citizen centric mobile application, बिल्कुल सही है, jam, narega, एक यह application है, citizen के लिए, it is instrument for the information, flow or form, ground level, बिल्कुल सही है, it has been developed by collaboration of, M, M, O, R, D, और N, I, C, और N, R, C, आपको जब भी बोलाऊं, इस type का हो, all of these में खट से मार देने हैं, ठीक है न, इस type का question, यह थे hypersonic wind tunnel, यह आपका current affair का part था, तो यह तो बहुत सारे news में आते ही रहते हैं, मैं भी आपको CR करता रहता हूं, तो यह आपका यह question हो जाएगा, अगला, in which, in which, plant of apple co.in India, the violence erupted during the December 2020, तो यह western plant near Bangalore था, यह western plant near Bangalore, इसको आप याद रख सकते हैं, ठीक है, 56 का यह answer हो जाएगा, in which year a ministry of jalsakti, jalsakti, a ministry under the government of India was formed, यह 2019 में form किया गया था, यह आपका 2019 का current affair से question आया है, कौन परता है 2019 का current affair, फिर भी आ गया है, which country announced to withdraw, the international welling commission, IWC, यह Japan ने उसको withdraw कर लिया है, तो इस question को आप याद रख सकते हैं, यह बल आपका इसका answer हो जाएगा, which of the following, dates is celebrated as a national hand room day, national hand room day 7th अगस्त को मनाय जाता है, यह आपको current affair में डाल दिया गया था, ठीक है, अगला question देखिए, गोहाटी Tea Action Center, GTAT, created another international history by selling 1 kg of the golden butterfly tea at the whipping of 75,000 during the August 2099, is produced by which of the following tea estates, यह दिकॉम tea estates था, दिकॉम tea estates था, इसका D number answer हो जाएगा, बहुत depth में question पूछा है, लगता ही नहीं है कि question बहुत ज़्यादा, अजीव सा question पूछा है, ठीक है, यह question आसान है, कि river linking project इसमें से कोन है, केन वितवा project बहुत आसान question है, यह तो आपको बनी जाना चाहिए, ठीक है, which of the following, countries, first river interlinking project, यह केन वितवा project था, केन वितवा project जो है, sign between Madh Pradesh and Uttar Pradesh Government, यह केन वितवा project जो है न, यह याद रखेंगे, MP और UP के द्वारा यह sign किया गया है, केन वितवा project यह question फिर से आ सकता है, कहीं न, कहीं जाम है, तो इसको याद रखेंगा, 62 नमर देखें क्या है, 62 नमर है, गोती प्रोलू, the recent excavation made by archaeological surveys of India, in which state, यह आंधरा परदेश में है, बिल्कुल याद रखेंगा, कहां पर है यह, आंधरा परदेश में, तो इसका B-E नमर आप याद रख सकते हैं, ठीक है, अगला question देखेंगे, 63, the cabinet has given, in principle approval for the major port, in which of the following places, February 2020, February 2020 में, जो यह approval दिया था, यह आपका था, वन दावन, वन दावन, वन दावन, पोर्ट का जो है न, यह approval दे दिया गया था, तो इसका answer कितना होगा, यह नमर इसका answer हो जाएगा, ठीक है, अगला question देखेंगे, क्या है, मुख्य मंत्री, आचल अमरित योजना, इस लांच, बाइफिच आव दावन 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 दावन, यह उतरा खंड के द्वारा लांच किया गया था, इसमें आप इतरा खंड answer लगा सकते हैं, तो यह question थोरा सब बहुत ज़्यादा tough था, यह 2019 का current affair पूछ रहा है, आप चाहें तो याद रख सकते हैं, 2019 का बहुत तारा question पूछ रहा है, नहीं पूछना चाहिए, 2021 का पूछना चाहिए, अब यह 27 हो गया है, तो इसको आप याद रख सकते हैं, तो यह था इसका answer 27, तो इसमें आपको 27 में question लगाना था, 68 नमर देखिए, यह who among the following, first command to break the record of longest continuous time spent in the space, यह Peggy Fitson, Peggy Fitson है, इनका नाम सबसे longest, सबसे longest time space में यह spent की है, Peggy Fitson, इन्होंने record तोर दिया है, ठीक है, इसका answer A हो जाएगा, 69 नमर question है, कि the 13th meeting conventional of conservation migratory species, यह गांधी नगर में हुआ था, 2020, 2020 February में, तो इसका आप याद रख सकते हैं, गांधी नगर, इसका answer होगा, ठीक है, अब 70 नमर question देखिए, कि the common symptom of amoebasis is human influenza, यह human influenza होगा, इसका answer, यह amoebasis, जब भी आप देखें, तो influenza समझ जाएए, ठीक है, इसका answer human influenza होगा, 71 नमर, who is the author of the book, Last Days of Neta Ji, G.D. Khosla, G.D. Khosla इनका नाम था, The Last Days of Neta Ji, यह book and author से question है, पुराना question है, बिल्कुल अजीर सा question है, Gowinth Sagar, मैं जब एकजाम में पढ़ा रहा था, Gowinth Sagar आपको बताया था, हिमानचल प्रदेश में, बिलास्पूर के सहर में है, तो आप इसको याद रख सकते हैं, बिलास्पूर हिमानचल प्रदेश, ठीक है ना, यह गुविन्ट सागर चोई है न हिमानचल पर्देश में है बिलास्पूर में है इसको आप याद रख सकते हैं अगला जफराबादी ब्रीड अब दफैलो आर फॉन्ड यह जफराबादी ब्रीड है यह गुझरात में पाय जाता हैने जफ्राभादी गुझरात में पाय जाता हैं यह वह था आजीव सा वृचिए था सेबनिटी-फॉर ईं माई का इज फॉंड इन विच आस्टे राजस्थान में में भी पाय जाता है बिहार दा एल reasons थीज वोता है खट से लगा दीजे 75 दप्रोसेस इप्लाइड फोर अप्रोड़क्शन आप एल्युमिना फ्रॉम दा बॉक्साइड इसको बेर मेथर केते हैं कून सा मेथर बेर मेथर केते हैं यह 12 के एक्जाम से पूचा है बहुत डेफ्ट से कुछा हैं सेवेंटीफोर क्वेश्चन फुच फॉलाइंग और रॉकेट प्रोपेलेंट रॉकेट प्रोपेलेंट अल अब दीज लगें खट से लगा देना है याद रखेगा आप लोग का पैटरन में जब भी अल अब दीज हो तो एपीपीए से ऐसा यूज कर रहे हैं हैबरीड प्र सिल्वर में जो है जर्वन सिल्वर में जेनरली जींक होता है क्या होता है जींक होता है तो इसका बीव नबर आंसर लगा सकते हैं इसका आंसर कितना हो का बी हो जाएगा 78 में देखते क्या है और पैराफीन वेक्स जह सोर्स प्अप अभिसली यह आपका क्या है पैराफीन सोर्स पेट्रोलियम है गुद वाइल है अब याद रख सकते हैं पैराफीन वेक्स आप जो मुंबति मनाते हैं आपका लशब सा जैसा होता है जो जलता है वही paraffene wax है जनरल इसको grease बना जाता है वैसे crude oil को ही हम petroleum कहते है petroleum product crude oil धर्ती के अंदर से निकलता है और उसी से हम petrol बनाते हैं diesel बनाते हैं grease बनाते हैं या फिर मुंबती बनाते हैं तो वही paraffene wax मुंबती जैसा होता है तो वो petroleum product है ठीक है ना अगला देखे 79 नमर क्या है at what point temperature of the reading in both Celsius and for our head is same याद रखेगा यह 40 degree Celsius होता है बहुत थार exam में आता है यह question आप लोग से बनी जाना चाहिए बहुत आसान question था तो 79 आसान था 18 नमर question देखे क्या है और फिर्द जलफ लापास जलफ लापास यह जो है ना यह सिक्किम डिस्टिक में सिक्किम में है अगर आप चाहें कि एक मट अगला question of white of why does the water boil at a lower temperature hills then please यहां पर जोता है ना atmospheric pressure के कारण होता है तो due to decrease डिक्रीज़ एक्मोसफेर देन इस प्लेन मतलब यहां पर due to decrease एक्मोसफेर प्रेसर देन प्लेन इसको आप यह नमर लिख सकते हैं यहां पर प्रेसर कम होता है प्लेन के रिस्पेक्ट में इसलिए यहां पर कम पर हो जाता है ठीक है अगला अगलाप packaged तो वह एपक्ट अजी आपका स HEY में यहां पर आपकर आमसर नहीं है तो जलेपला पाज है Evet यह है आपका सीपी में चैना के पास ऊंप हरे इसको याप लगा सकता है तो आप अगर चैना होिए ऑप्यचिन में वह भी लगा सकते हैं वह जर्यृप्य पर बार छो है यह हाइमांटेन पास अधिकल यह सिक्किम डिस्टिक में है ला तो आप इंडिया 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 में लगा आप यहां पर इंडिया में लगा सकते हैं जैल पला पास ठीक हाइम मॉन्टें स्पिक्रिक्ण है याद रखिए गाव यह एक रहा है 82 number question which of the following celebrated as international day for biological diversity 2nd May को celebrate केते हैं 2nd May को 22nd May को आप इसको लगा सकते हैं B number लगा सकते है अब 83 number question what is mangroves mangroves तो आपको पता ही है hofs और सबस को ही हम mangroves केते है mangroves forest भी होता है ठीक है न coastal saline होता है blackest water वहाँ पे होता है shrubs और small trees होते है shrubs और small trees होते है इसमें अगर आप लगाएं तो shrubs और small trees blackest water यह C number इसका answer हो जाएगा ठीक है न आसानी question है अगला question है BND एन intelligence agency belong to which country तो यह BND इसमें से कुछ नहीं none of these होगा बोला था none of these में लगा नहीं इसमें से none of these इसका answer होगा 85 number Cowal Tiger Reserve याद होगा मैंने आपको question में बताये ही था यह तेलांगना में है यह question मेरा current affair खा था तो तेलांगना में था ही तो आपको याद होना चाहिए अगला which is a false gold iron pirate को हम iron pirate को हम false gold कहते हैं तो इसका answer क्या होगा C number question होगा iron pirate को हम false gold कहते हैं 87 number which committee was appointed appointed to look into the impact of the future trading farm commodity price abhijit Singh committee इसका नाम है ठीक है ना उर्जित abhijit Singh इसका answer जोगा abhijit Singh committee abhijit Singh committee इसका आप याद रख सकते हैं abhijit Singh committee इसका नाम है 88 number question है which of the following is unit of measurement for optical fiber of the lens optical fiber को हम adapter में measure करते हैं तो इसका answer क्या होगा दी तो ये कापी आसान question था ये physics का question था अगला है 89 number question कि dr. Anil काकोद कर committee वाद कंसर्ट वाद कंस्टिटूटर for which purpose है ये रेल्वेर के safety के लिए purpose के लिए इसको किया था depth का question था question आसान नहीं थे tough थे ये ठीक है ना अगला question 90 number है which of the following is the international airport international प्यर कोईमटूर वे international है राजा सासी भी airport है वारानसी airport है सारा का सारा international airport है बोला ताल अब दी जाएं तो खट से लगा देने यही सब जनरली आंसर होता है एक दो गलती भी हो जाएगा तो चलेगा अगर नहीं समझ में आता है तो खट से लगा दीजे the famous grassland of the world पुस्ताज in which city यह जो पुस्ताज है ना पुस्ताज ग्या आपका हंगरी में है याद रखेगा question कहां पर है यह हंगरी में पुस्ताज नाम का जो आपका grassland है वो आपका हंगरी में है जैसे आपका कुछ-कुछ में बता दूँ कि ऐसे question आपके exam में आते हैं कुछ-कुछ में बता दूँ और भी grassland का नाम जैसे एक है prairies prairies आपका North America का है पंपास जो है अर्जेंटिना का है ठीक है ना dawns ऑस्टेरिया का है बलाक डेविड से मुजिक से रिलेटेट्ड थे तो वैसे यह question डाट च्वेश्च लाक यह सब द्स से पूछा गहुछका जेंगर 93 number question, कितना बार हम discuss कर चुके है, Pleaser prize, Pleaser prize about in which of the following country, यह जो है न, USA में about किया जाता है, Pleaser prize, ठीक है न, तो 89 number question हो गया, 94 number, 93 हो गया, 94 number, Who is the author of book, Narendra Modi, the man, the times, यह था निनन जन, मुखो, पाध्याई, D number इसका answer है, ठीक है, D number इसका answer है, अगला, इसका नाम था नार्कोडम, आप लगा सकते हैं इसमें नार्कोडम, यह असान कोईशन है, यह जनरली यह होता है, वैसे इसका जो अंसर है, वो NSSO और CSO, इसका अंसर यह नमर है, तो अगर आप चाहें तो इसको याद रख सकते हैं, इसका अंसर होगा, तो इसका अंसर होगा, तो इसका अंसर क्या होगा, 98 number, ring of fire ring of fire, नाम सहीं पता चलता है ring of fire क्या है, ये chain of volcanoes है, ठीक है न ये chain of volcanoes है, तो इसमें कहीं है chain of volcanoes, ये d number question है, chain of volcanoes and the seismic active sites of the outline of the circum pacific volcanic build तो ये rings of fire जो ने volcano को represent करता है, ठीक है, तो volcanoes इतना याद लग सकते हैं, देखे 99 number question बोला था, कि जब आप घुमने आईए, तो जरूर पतना का गोलगर देखके आईए, ऐसा question मैं discuss किया था, क्लास में ही, ठीक है ना, तो ये आपको जब हम पढ़ा रहे थे, current affair तो आपका बोला था, कि पतना घुमने आईए बिहार, तो ज़रूर गोलगर घुम के चाहिए, पुराने जबाने का, अगला है हमारा, read the following carefully, ठीक है, तो कह रहे हैं, कि read the following, तो इस में से answer होगा, National Institute of Hyderabad, ये रूर्की में है, National Institute of, आपका Hydrology है, वो रूर्की में है, बिल्कुल सही है ये, National Biodiversity Authority, ये चेन नहीं में है, ये भी बिल्कुल सही है, ठीक है न? तो B और C दोनों सही है, Central Ecologicals ये धर्मसाला में नहीं है, धर्मसाला वे से तरह कंड में ये नहीं है, इसका B और C answer होगा, तो इसमें B और C, C बला इसका correct हो जाएगा, इसका answer कितना होगा, C बला आपका correct हो जाएगा, जितना भी मैंने आपको solution कराया है, ये पूरा का पूरा solution मैं आपके Telegram चैनल पे डाल दूँगा, वहाँ पे आप जाके देख लीजेगा, साथी साथ ये वीडियो आपके YouTube पे भी मैं share कर दूँगा, जो AVI Eduverse से नाम है हमारा, वो YouTube पे भी share कर दूँगा, Facebook पे तो हैं ही, साथ आप टेलिग्राम पे ये PDF भी मैं आपको share कर दूँगा, तो ये जितना है वही है न, अगर आप टेलिग्राम चैनल जोईन नहीं किये हैं, तो अड़नाचल का जितना भी exam होता है, मैं टेलिग्राम पे share करता रहता हूँ, यह हमारा टेलिग्राम का चैनल है, यह देखिए AVI Eduverse है, सारा information या current affairs यहाँ पे आपको मिलता रहता है, और यहाँ पे सारे के सारे study materials भी हम डाल देते हैं, तो यहाँ पे आप याद रख सकते हैं, सारा का सारा study materials यहाँ पे पाए जाते हैं, तो आप यहाँ पे use कर सकते हैं, और यह पूरा का पूरा solution भी मैं टेलिग्राम पे डाल दूँगा, आज के लिए इतना ही, और वैसे जहाँ तक cut off की बात है, तो देख के question का जो label है न, वो tough है, तो मेरे expectation के according, 40 से plus, जो भी a student, अगर correct किये हैं, अगर आप 40 से plus उसका, तो का से भी अगर सही है, तो वो कहीं न कहीं एक safe zone में है, safe zone में है, वैसे यह तो correct है, कि 50 से plus, 50 से plus जो है न, पीच में आपका थोड़ा सा हो सकता है, कि problem हो, बट 50 से अगर ज्यादा है, तो आप तैयारी कर सकता है, मेंस का, ठीक है न, इसमें आपको कोई रोक नहीं सकता, qualify कर रहा है, 40 से plus में है, फिर भी आप expect कर सकता है, कि आप qualify कर सकते हैं, ठीक है, मैं आपको बता दूँ, कि मेरा मेंस का जो है, मेंस का भी हम तैयारी कराएंगे, तो मेंस में यही होगा, कि हम, थोड़ा बहुत offline भी classes कराते हैं, online भी classes कराते हैं, दोनों को combine करके कराते हैं, तो offline तो बहुत कम बच्चों का होता है, वहीं बहुत, लेकिन online classes करना चाहते हैं, तो वह भी कर सकते हैं, हम आपको लगबग, मुझे लगता है कि comprehensive classes कराते हैं, 3000 हमारा maths का fee है, और 3000 हमारा GS का fee है, जिसमें हम आपको, GS में आपको हम पूरा GS cover up कराएंगे, GK cover up कराएंगे, और Arunachal का current affair करेंगे, अरunachal का सारा GK करवाएंगे, वैसे Arunachal के GK से question तो आ नहीं रहा, फिर भी हम आपको cover up करेंगे, साथा जितने भी current affair हैं, current affair को हम cover up करेंगे, उसमें आपको daily और monthly भी आपको current affair मिलता रहेगा, maths में हम पूरा topic cover up करेंगे, more than 45 plus, इतने topic को cover up करेंगे, जो अगर आप इसको सब inspector के लिए तैयारी अगर आप करते हैं, तो उसी में आपका LDC का भी तैयारी हो जाता है, UDC का भी तैयारी हो जाता है, और अगर आप AP, PSE की तैयारी कर रहे हैं, तो उसमें जो C-SAT वहला paper है, उसका जो Maths क वहला section है, उसकी भी तैयारी हो जाता है, या फिर अगर RGU में आप कोई भी exam की तैयारी कर रहे हैं, उसमें अगर Maths पूछता है, तो वह भी cover up हो जाएगा, और अगर आप NERIST में MBA करना चाहते हैं, तो उसका भी Maths का cover up यहाँ पर मैं करवा दूँगा, तो आप आई या फिर जो भी अगर कोई student, SSC की तैयारी कर रहे हैं, तो वह भी तैयारी कर दूँगा, SSC, CGL की तैयारी कर रहे हैं, तो वह भी तैयारी हो जाएगा, CHSL की तैयारी कर रहे हैं, वो भी हो जाएगा, और SSB का तयारी कर रहे है, Staff Selection Board, Secretariat का जितना भी जॉब है, ठीक है न, Secretariat का जितना भी जॉब है, उसकी भी यहाँ पर मैं तयारी करवा दूँगा, ठीक है, तो यह हमारा fee है, यह fee बहुत nominal fee है, और English भी हम lunch कर रहे हैं, तो English का अमारा fee अभी कम होगा, only 1500 में हम आपको total English cover up अभी करवा देंगे, ठीक है न, तो यह आपका live classes भी चलेगा, English तो पूरा का पूरा live classes चलेगा, और GS आपका थुरा recorded होगा, थुरा live होगा, Maths आपका recorded होगा और live होगा, तो ऐसे करके हम class करवाएंगे, और आपको mains क्या भी तैयारी करवादेंगे, मतलब आप mains क्या online तैयारी करना चाहते हैं, तो online भी कर सकते हैं, अगर आप offline भी करना चाहते हैं, तो offline तो बहुत कमा students का होगा, तो seat available होगा, तभी उपाएगा, हम घर पे आके बढ़ाते हैं, वैसे, आप अपना requirement मुझे इस number पर बता दिजेगा और जैसा आप होगा वैसा मैं आपको बता दूँगा तो अभी आप जैसे यह है कि आप चाहें तो online classes ले सकते हैं online भी मेरा classes बहुत अच्छा है आप social distancing से दूरी रहेंगे ज़्यादा अच्छा है घर में रखके पढ़ेंगे ज़्यादा अच्छा पढ़ाई online में ही हो जाते हैं तो आप चाहें तो यहाँ पर classes ले सकते हैं तो आप अपने recording feasibility के recording कीजे और जो भी हो मैं आप लोग को एक ही चीज सजेस्ट करना चाहता हूँ कि देखें GS का कोई guarantee नहीं है कि एक particular जगह से पढ़ेगा तो आपका हुई जाएगा इससे अच्छा है एक बहुत अच्छा किताब है Lucent ठीक है ना आप चाहें तो इस Lucent बुक से जितना ज़्यादा हो सके उतना content आप remember करना शुरू कर दीजे इसमें बहुत सारे अच्छे अच्छे questions परे हुए है यह जो आपका rabbit का 28 teeth होता है यह Lucent में दिया हुआ है तो जो भी students different mammals का वहाँ पर दिया हुआ है जो भी student Lucent पर रहाता बहुत सारे questions attempt कर सकता है तो आप ऐसे करके इतना suggestion मैंने आपको दे दिया और जो cut-off है वो आपको मैंने पहले बता दिया कि कितना expected cut-off है यह बहुत सारा student जो है हमारे जो हमारे पास तैयारी कर चुके है सारे student का हम analysis कर चुके है तब आपको यह मैं आपको cut-off बता रहा हूँ वीडियो solution भी आपका पूरा परा रहेगा ठीक है वहाँ पर मैं लिंक भी शेयर कर दूंगा तो आज के लिए इतना ही थांक्यू फॉर टूड़े